हेलो गाइस, मेरा नाम है रवि और Study Glows में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, कभी आपने सोचा होगा कि एक पहाड़ है और उस पहाड़ पे, उस चट्टान के चारों तरफ अंडे ही अंडे हैं और वह चट्टान अंडों से ढका हुआ है। कभी आप इसको सोच सकते हैं? नहीं ना। लेकिन इस बार कुछ ऐसा हुआ है, जो कनाडा के रिसर्चर थे उन्होंने क्या किया, एक ऐसा वॉल्केनो ढूंढा, कहाँ पे, पैसिफिक ओशियन में, जो कि पूरी तरीके से अंडों से ढका हुआ है। कितने अंडों से ढका हुआ है? लगभग लगभग 10 से 20 लाख अंडों से वो ढका हुआ है। ठीक है, जैसे मैं आपको यहाँ पे दिखाऊं, ये जो सारा इमेज आप देख रहे हैं, ये सारे के सारे क्या है कि जो अंडे हैं, ठीक है, यहाँ पे हैं, और जो उनकी माँ है वो क्या कर रही है, उन अंडों को कवर कर रही है, लगातार उनको सेक रही है, उनको बड़ा कर रही है। ठीक है, यहाँ पे अगर मैं आपको दिखाऊं, जैसे आप देख रहे हैं ऑक्टोपस है ये, ठीक है। अब आप देखेंगे कि ये ऑक्टोपस भी क्या कर रहा है, ये जो यहाँ पे जो इमेज आप देख रहे हैं, ठीक है, ये भी क्या है, अंडे हैं। तो आप देखेंगे अलग-अलग जानवर के क्या है वहां पे अंडे हैं। मैं आपको ये बता दूं कि 2018 में, ठीक है, 2018 में एक ऐसा ही रिसर्च हुआ था जिसमें ये देखा गया था कि जो वॉल्केनो हैं, ठीक है, जो ज्वालामुखी है, वहां पे क्या था कि उसके आसपास अंडे दिखे गए थे, लेकिन वो कितने अंडे थे, लगभग 12 से 13, ठीक है। तो वैज्ञानिकों ने सोचा कि हो सकता है भाई अंडे, भाई समुद्र है उसके नीचे जानवर हैं, तो वहां पे अंडे तो होंगे ही होंगे और सब होंगे हो, होंगे ही, ठीक है। लेकिन इस बार जो ज्वालामुखी ढूंढा गया जो कि बहुत एक्टिव था, जिसकी वजह से उन्होंने देखा कि उसके जो स्लोप हैं, ठीक है, वहां पे क्या है कि लगभग एक लगभग 10 से 20 लाख अंडे हैं। मतलब अगर आप देखिए, अगर कोई इसे ज्वालामुखी है तो ये पूरा का पूरा ये अंडों से ढका हुआ है, स्थिति ये है, जबकि ये एक्टिव हैं। तो आखिर इसका कारण क्या है और कहां पे ये हुआ है, ठीक है, इसको हम समझेंगे। लेकिन उससे पहले दोस्तों मैं आपको ये बता दूं कि हमारा फ्लो का कोर्स है, आपको भी अगर अपनी लाइफ में, ठीक है, बहुत ज्यादा ग्रो करना है तो इस कोर्स को जरूर अवेल करें, क्योंकि यहाँ पे consciousness hackable, triggers, therapy, meditation, यहाँ पे हर चीज आपको मिलेगी जिसके लिए लोग बाहर जाते हैं, लाखों करोड़ों रुपए खर्च करते हैं और फिर इंडिया में आते हैं। क्योंकि दोस्तों जो सिल्वा मेथड है इंडिया में कहीं सिखाया ही नहीं जाता है, तो ये हर चीज यहाँ पे अवेलेबल है। अल्ट्रा लर्निंग है जिससे आपकी जो कैपेबिलिटी है याद करने की, ठीक है, पढ़ने की, वो सारी चीजें यहाँ पे आपकी बढ़ जाएगी। दोस्तों 12 घंटे का ये क्लास है, उसके ऊपर क्लास है ये। फ्लो 25 कोड आप यूज करेंगे तो महज 299 में आपको ये मिलेगा। मतलब कि जो चीजें आप लाखों रुपए खर्च करते बाहर जाते, वो चीजें आपको यहाँ पे लगभग फ्री में मिल रही हैं। अब दोस्तों अगर हम बात करें यहाँ पे, तो यहाँ पे आप देखेंगे, ठीक है, कि ancient underwater volcano, ठीक है, सरप्राइजिंग हार्बर्स एक्टिव लाइफ, ठीक है, मतलब कि जो वॉल्केनो देखा गया, पहली बात तो एक्टिव है। एक्टिव का क्या मतलब है कि वो लगातार विस्फोट कर रहा है, थोड़ा-थोड़ा उसमें से मैग्मा निकल रहा है पानी के अंदर। और जब जो कनाडा के वैज्ञानिक थे, जब वो समुद्र के नीचे गए, जब उन्होंने लगातार उसे खोज खोज किया, तब जाके उन्होंने देखा कि वहाँ पे बहुत सारे ऐसे जानवर थे जिनके अंडे थे, ठीक है। जो वाइट सेक होता है, ठीक है, जो वाइट सेक होता है उसके भी अंडे वहाँ पे पाए गए। तो अभी तक क्या था दोस्तों कि सिर्फ 12 ऐसी मतलब, मतलब जो वोल्केनो पाया गया था जहाँ पे 12 ही अंडे पाए गए थे, लेकिन इस बार ऐसा नहीं है। इस बार क्या है, वहाँ पे लगभग 10 से 20 लाख अंडे पाए गए हैं। और अभी भी वैज्ञानिक इस, इस सोच में है कि आखिर ऐसा क्यों हुआ कि जिस वजह से वहाँ पे अंडे मतलब इतने ज़्यादा अंडे पाए गए, क्योंकि जहाँ वॉल्केनो है वो एक्टिव है तो वहाँ पे जाहिर सी बात है वहाँ पे विस्फोट होगा, वहाँ का टेम्परेचर बढ़ेगा, तो वहीं पे ही क्यों ये अंडे पाए गए, इस पे भी वैज्ञानिक बहुत ज़्यादा शोध कर रहे हैं। दूसरी तो दोस्तों क्या था कि ये जो आ, जो पहाड़ था, ठीक है, जो ज्वालामुखी था, वो जो समुद्र तल है, ठीक है, जो समुद्र तल है उससे लगभग डेढ़ किलोमीटर नीचे था। और जो पहाड़ था, जो वॉल्केनो था, उसकी जो हाइट थी लगभग 1100 मीटर के आसपास ये हाइट थी, ठीक है। और जो पाया गया है इसी के स्लोप पे ये जो अंडे थे ऐसे ऐसे यहाँ पे दिखे थे, वो चारों तरफ से वो ढका है, मतलब आप समझ लीजिए कि पूरा अंडों से ही ये ढका है, जिसकी वजह से वहाँ पे दोस्तों क्या था कि वहाँ पे बहुत ज़्यादा शार्क भी वहाँ पे बहुत ज़्यादा अवेलेबल थे, ठीक है। और उसको आपको मैं ये भी बता दूं कि उसको सबसे डेंजरस जगह में भी नाम दिया गया है, वहाँ पे जाना बहुत मना है। और वहीं पे जो वैज्ञानिक थे वहीं पे उन्होंने शोध किया। अभी तक क्या था दोस्तों, प्रॉपर फुटेज नहीं थे, प्रॉपर रिकॉर्ड मतलब जैसे वीडियोस नहीं थे, लोगों ने मतलब प्रॉपर उसके बारे में जानकारी नहीं थी। तो ये पहली बार है कि वहाँ पे जो प्रॉपर जानकारी इसकी ली गई है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखेंगे जैसे कि मैंने बताया कि सारी चीज़ें वहाँ पे ली गई हैं। 2018 में नेशनल जियोग्राफी ने इस पर भी काम किया था, जैसा कि मैंने बताया, लेकिन फिर से वही बात थी कि इतना ज़्यादा एविडेंस अभी तक नहीं मिला था। लेकिन अब सबसे बड़ा सवाल उठता है कि आखिर वहां पे अंडे क्यों, क्यों आखिर वहीं पे ही अंडे थे? तो इसका देखिए सबसे जो जवाब ये है कि आपने मुर्गियों को देखा होगा कि वो क्या करते हैं, अपने अंडों को सेकते हैं। क्यों सेकते हैं? ताकि उनको एक आ, वैसा टेम्परेचर दे सकें जिसकी वजह से क्या हो कि जो उसके अंदर जो बच्चा है वो पनप सके, ठीक है, और वो बाहर आ सके, ठीक है। तो वही सेम चीज़ क्या था वहाँ पे था, जो वॉल्केनो थे, ठीक है, जब वो एक्टिव होते हैं तो वो गर्म हो जाते हैं, तो वहाँ पे टेम्परेचर तो वैसे ही नीचे बहुत कम होता है, ठीक है। तो जिसकी वजह से क्या होता है कि जो जानवर अंडे देते हैं, जब वो अंडे क्या होंगे उसके पास होंगे तो वहाँ पे ऐसा टेम्परेचर बनता है जिसकी वजह से कि वहाँ पे जो जीवन है फल फूल पाता है। इसी वजह से जो वहाँ के जानवर थे, ठीक है, जो वहाँ पे जो मछलियाँ थी, जो एनिमल थे, वो सारे वहीं पे अंडे दे रहे थे ताकि जो अंडा हो सुरक्षित भी रहे और सबसे बड़ी चीज़ कि ऐसा टेम्परेचर ठीक है मिल सके जहाँ पे क्या हो ये अंडे बन सके। क्योंकि मैं आपको बता दूं कि जो अंडे होते हैं दोस्तों, यहाँ पे आप देखेंगे एक एयर सेल होता है, मतलब वो बहुत ही छोटे होते हैं। जैसे कि आप एक बात समझिए, जैसे जब एक बच्चा माँ के पेट में होता है उसको सारा न्यूट्रिशन मिलता है, सारा ऑक्सीजन हर चीज़ मिलता है, लेकिन एक अंडा जो है वो तो बाहर आ गया, अब भाई उसको ऑक्सीजन कैसे मिलेगा? उसको मतलब उसको हवा तो चाहिए। जब अगर अंदर बच्चा बनने लगा, ठीक है, पंद्रह से बीस दिन के अंदर ये बन के तैयार हो जाते हैं, तो उस दौरान इनको कैसे वो मिलेगा? तो दोस्तों यहाँ पे क्या होता है कि एक एयर सेल होता है, ठीक है, जब मुर्गियां इनको सेकती हैं, ठीक है, तो जो एयर सेल होते हैं यहाँ से क्या होता है कि ऑक्सीजन अंदर जाता है। और दूसरी चीज़ क्या होता है कि ये जो प्रोटीन्स है जब ये बनने लगते हैं तो क्या होता है ब्लड सेल मतलब ब्लड वेसल्स बन जाते हैं। और यहाँ से क्या होता है दोस्तों कि ब्लड क्या होते हैं, रोटेट होने लगते हैं, ब्लड अंदर ऐसे रोटेट होते रहते हैं, ठीक है, छोटे छोटे पतले वेसल्स बनते हैं। तो ये एयर क्या होता है यहाँ पे जाता है, इस ब्लड में मिल जाता है और ये ब्लड घूमने लगते हैं और फिर यहीं से क्या होता है ऑक्सीजन भी निकल आता है। तो ये जो छोटे छोटे छिद्र होते हैं जो का, कैल्शियम कार्बोनेट के बने होते हैं, इनमें हल्का हल्का छिद्र होता है और इन्हीं हल्के छिद्र से क्या होता है ऑक्सीजन इनके अंदर जाता है। और इसीलिए दोस्तों जो मुर्गियाँ होती हैं उनको सेकती हैं ताकि टेम्परेचर ऐसा बना रहे कि इनको हर एक चीज़ हर प्रोटीन मिलता रहे। अदरवाइज क्या होता है कि टेम्परेचर कम ज़्यादा होने से, ठीक है, ये मर जाते हैं या ऑक्सीजन नहीं पहुँच पाता है। तो इसीलिए सबसे ज़्यादा बड़ा, सबसे बड़ा रोल इनका होता है। और इसीलिए जब वहाँ के जो जानवर थे उन्होंने क्या किया कि वहाँ पे अंडे दिए जहाँ पे वॉल्केनो था। देखिए मैं एक एग्जाम्पल बता रहा हूँ, ऐसा नहीं है कि ज़रूरी हो कि यही हो सकता है कोई और रीजन हो, ठीक है, अभी तक वो भी नहीं जान पाए हैं, लेकिन हाँ उन्होंने पहली बार ऐसा देखा है। तो ये चीज़ें होती हैं। दूसरी चीज़ क्या होता है दोस्तों, जैसा मैंने बता दूं, जो पानी के अंदर वॉल्केनो होता है वो एक्टिव का क्या मतलब है। देखिए पहले हम इसको समझेंगे तब समझ पाएंगे कि आखिर जो एक्टिव वॉल्केनो है वो क्या है। तो यहाँ पे तीन तरीके के जो होते हैं ज्वालामुखी होते हैं, एक्सटिंक्ट होते हैं, डॉर्मेंट होते हैं और एक्टिव होते हैं। तो जो दो, दोस्तों जो मतलब एक्सटिंक्ट होते हैं, ठीक है, ये क्या होते हैं, ये लगभग मान चलिए काफ़ी वक्त के बाद ये एक्टिव होंगे, मतलब चा, चार सौ साल, चार सौ साल, पाँच सौ साल, हज़ार साल के बाद ये एक्टिव होंगे, मतलब इनको एक्टिव होने में काफ़ी ज़्यादा वक्त है, ठीक है, मतलब हज़ार साल के आसपास ये होता है। दूसरा दोस्तों क्या होता है, डॉर्मेंट होते हैं। ये क्या होता है कि इनके नीचे जो मैग्मा होता है, ठीक है, जो मैग्मा चैम्बर वो बन चुका होता है, एकदम तैयार हो चुका होता है, लेकिन इनमें भी अभी वक्त होता है, मान चलिए कि कई दशक का वक्त होता है, ठीक है, कई सालों का वक्त होता है, अच्छा खासा एक वक्त होता है जिसमें क्या होंगे कि ये एक्टिव हो जाएंगे। लेकिन इनको देख के ये बता दिया जा, बताया जा सकता है कि हाँ मतलब अब यहाँ पे क्या है कि ये कुछ सालों में, ठीक है, आने वाले वक्त में, ठीक है, क्या होंगे ये आ, मतलब सौ मतलब चालीस पचास सालों में या उसके आगे ये क्या होंगे, एक्टिव हो जाएंगे, ठीक है। दूसरा क्या होता है, एक्टिव वॉल्केनो होता है। अब एक्टिव वॉल्केनो का देखो दोस्तों मतलब ये है कि ऐसा नहीं कि उसने ज्वालामुखी पैदा करना शुरू ही कर दिया है, मतलब इसका ये माना जाता है कि हाँ ये तैयार हो चुका है, ये कभी भी फट सकता है, ठीक है, ये आने वाले कुछ सालों में फट सकता है, ये आज भी फट सकता है, कुछ इसकी गारंटी नहीं दे सकते हैं। मतलब ये है कि जो मैग्मा है, ठीक है, जो बन चुका है, ये ऊपर आ रहा है, ये हो सकता है कि यहाँ तक आया हो, आने में भी फटने में वक्त हो, लेकिन ये कभी भी फट सकता है, ये होता है। अब आपको थोड़ा सा ये भी मैं बता दूं कि ये मैग्मा बनता कैसे है। आपको पता है कि जो हमारा आउटर क्रस्ट होता है धरती के, ये इनर क्रस्ट है आग से बना, आउटर क्रस्ट भी आग से बना हुआ है। इसके ऊपर क्या होते हैं दोस्तों, इसके ऊपर क्या होते हैं, प्लेट्स होते हैं, ठीक है, रॉक होते हैं। अब क्या होता है दोस्तों, जहां पे जो टेक्टोनिक्स प्लेट्स होते हैं, ठीक है, जैसे टेक्टोनिक्स प्लेट जहां पे हैं ऐसे जुड़े हुए हैं, तो जहां पे जुड़े हुए हैं यहां से क्या होता है कि जो पत्थर पिघलते हैं और ये ऊपर की तरफ आते हैं, और जब ये ऊपर की तरफ आएंगे तो यहाँ से क्या होगा, आग निकलेगा, और वही जो आग निकलता है यही क्या हो जाता है, मतलब ज्वालामुखी बन जाता है। तो मतलब जो नीचे, आ, क्रस्ट है, आउटर क्रस्ट है, वो इतना गर्म होता है कि पत्थरों को पिघलाता है, और जब पत्थरें पिघलती हैं तो मैग्मा बनती हैं, और वही मैग्मा क्या होता है दोस्तों, यहाँ बाहर निकल के आता है, विस्फोट करता है और यही बन जाता है। अब पानी की दोस्तों बात करें, यहाँ पे आप देखेंगे, ठीक है, जो एक्टिव वोल्केनो होते हैं यहाँ पे क्या होता है आप देखेंगे, ये क्या है एक तरीके से जब जो मैग्मा होता है बहुत गर्म हो जाता है, बहुत ज़्यादा गर्म हो जाता है, तो उसके बाद क्या होता है, जब ये बाहर आते हैं, ठीक है, तो जो अंदर के रॉक होते हैं, ठीक है, वाटर होते हैं, ये क्या होते हैं, बाहर आते हैं, और जब ये बाहर आते हैं तो वेपराइज होते हैं, यही हमें दिखता है, ठीक है। तो जो पानी के अंदर जो, अ, वोल्केनो एक्टिव होते हैं तो हमें ऐसे ही दिखते हैं। तो मतलब आप यहाँ पे देख सकते हैं जो टेम्परेचर है, ठीक है, थोड़ा सा इंक्रीज होता है, और इसी टेम्परेचर इंक्रीज होने की वजह से इनके जो आसपास होते हैं, जो अंडे होते हैं, वो जानवर देते हैं, ताकि क्या हो कि ऐसा Environment, Environment मिल सके जहाँ पे जो अंडे हों वो बच सकें और फल फूल सकें। तो इसी वजह से जो, जो वोल्केनो पा-, पैसिफिक ओशियन में पाया गया वहाँ पे यही था कि, अ, जो अंडे थे वहाँ पे इसीलिए दिए गए ताकि जो मतलब वहाँ पे जो, अ, अ, टेम्परेचर हो वो मतलब उन मतलब उनके जीवन के हिसाब से हो, तो इस वजह से वहाँ पे जानवर थे उन्होंने अंडे दिए। अब दोस्तों यहाँ पे हम अगर ये भी देखें तो ये जो वोल्केनो यहाँ पे ही क्यों ज़्यादा क्यों पाए जाते हैं, इस तरफ ही क्यों पाए जाते हैं, तो देखिए दोस्तों ऐसा ये है कि जैसे कि मैंने बताया कि जो टेक्टोनिक्स प्लेट्स होते हैं, ठीक है, जैसे टेक्टोनिक्स प्लेट है मान लीजिए धरती में, अब दो जुड़े हुए हैं, इनके बीच में गैप है, तो आग यहीं से निकलती है, ठीक है, तो जहाँ पे दो प्लेटें जुड़ी हुई हैं वहीं पे ज़्यादातर वोल्केनो पाए जाते हैं। आपको जान के हैरानी होगी कि जो हमारा, जो हमारी धरती है अभी तक लगभग 1500 ऐसे जो एक्टिव, अ, अ, ज्वालामुखी हैं वो खोजे गए हैं, मतलब 1500 एक्टिव ज्वालामुखी हैं जो खोजे गए हैं, जो आने वाले वक्त में फटेंगे, ठीक है। और हर साल ये माना जाता है कि लगभग 10 से 15 ज्वालामुखी फटेंगे, ठीक है, और आने वाले 10 सालों में लगभग 150 ज्वालामुखी ये क्या होंगे, टोटली फटेंगे, ठीक है। तो मतलब टोटल एक्टिव ज्वालामुखी की हम बात करें तो 1500 है, ये और भी ज़्यादा होंगे, मैं गारंटी दे रहा हूँ, क्योंकि जो ओशियन है उसके अंदर ही छिपे होंगे। अभी कुछ हज़ार वोल्केनो तो खोजे गए थे, अ, समुद्र के नीचे ही, तो अभी बहुत सारे वोल्केनो होंगे, ठीक है। तो ये होते हैं। अब यहाँ पे देखेंगे, आप देखेंगे ये रिंग, रिंग बना हुआ है, जिसको फायर ऑफ द रिंग भी बोलते हैं, ठीक है, रिंग ऑफ फायर बोलते हैं। ये यहाँ पे क्यों बना हुआ है, क्योंकि यहाँ पे आप देखेंगे सबसे ज़्यादा जो वोल्केनो होते हैं यहीं पे पाए जाते हैं, क्योंकि यहीं पे जो टे-, टेक्टोनिक्स प्लेट्स होते हैं जुड़े होते हैं, ठीक है, वहीं दरारें होती हैं जहाँ से मैग्मा बाहर आता है। इसी वजह से जो सबसे ज़्यादा वोल्केनो पाए जाते हैं, ठीक है, वो यहीं पे ही पाए जाते हैं। और जैसा कि मैंने बताया कि सब मिला के अभी तक लगभग पंद्रह सौ, पंद्रह सौ से लेके 1600 एक्टिव वोल्केनो खोजे गए हैं। और जहां भी समुद्र के नीचे ऐसे वोल्केनो होंगे, वो एक्टिव होंगे, तो वहां पे अंडों की मात्रा ज़्यादा पाई जाएगी। और वही चीज़ें जो कनाडा के साइंटिस्ट हैं वो उनको मिला है।
अब इस पे बहुत सारी चीज़ें भी शोध की बातें हैं, क्योंकि हो सकता है कि जहाँ पे जो ज्वालामुखी पाया गया हो, हो सकता है कि वो ऐसी जगह पे हो जहाँ पे जानवर ज़्यादा गए हों, ठीक है, हो सकता है कि कुछ और कारण हो। ऐसा भी नहीं कह सकते हैं कि सारे जो वोल्केनो होंगे वहाँ पे होंगे, अभी शोध होना बाकी है। लेकिन एक ये बहुत बड़ा एक जो शोध है ये वैज्ञानिकों के सामने आया कि जहाँ पे जो ज्वालामुखी है फट रहे हैं वहाँ पे अंडों की मात्रा ज़्यादा है। इससे बहुत कुछ जानकारी मिलेगी कि जानवर कैसे बिहेव करते हैं। इसका मतलब वैज्ञानिकों को ये भी पता चलेगा कि जो जानवर हैं उनको कहीं ना कहीं इस बात की जानकारी होती है कि कौन से जो वोल्केनो हैं फटने वाले हैं या नहीं फटने वाले हैं। तो इसे आने वाले वक्त में वैज्ञानिक सिर्फ इसी चीज़ को देख के पता लगा पाएंगे कि जहाँ पे अंडों की मात्रा ज़्यादा होगी वहाँ पे उसका अंदेशा लगा पाएंगे कि ये जो ज्वालामुखी है ये फटने वाला है या नहीं फटने वाला है। तो एक, एक बहुत, बहुत बड़ा शोध है और समुद्र के अंदर इन्हें और भी जानकारियाँ मिलेंगी कि कौन-कौन से वोल्केनो हैं, क्योंकि समुद्र के नीचे दोस्तों सबसे बड़ी समस्या ये होती है कि वहाँ पे जो ज्वालामुखी उनको खोजना बहुत मुश्किल होता है, ठीक है। अभी जो सैटेलाइट थी उनके द्वारा खोजा गया था, तब जाके लगभग 1500 के आसपास जो ज्वालामुखी थे खोजे गए थे। तो सबसे बड़ी समस्या कि ये भी होती है इसको नीचे जाके ज्वालामुखी को खोजना एक अपने आप में बहुत बड़ी चुनौती है। तो एक साइन है ये कि हो सकता है कि वैज्ञानिकों को बहुत ज़्यादा ये मदद करे, ठीक है, पहचानने में, और ख़ास करके ऐसे ज्वालामुखी को पहचानने में जो फटने वाले हैं। लेकिन दोस्तों अगर आपको अपनी लाइफ में फटने से बचाना है, अपनी लाइफ को फटने से बचाना है और लाइफ में काफ़ी ग्रो करना है, तो जैसा कि मैंने बताया हमारा जो फ्लो का कोर्स है दोस्तों इसको आप ज़रूर लें, क्योंकि इसमें जैसा कि मैंने बताया Silva method, ultra learning, brain waves, ठीक है, हमने जो बीट्स होते हैं उनका यूज किया है मेडिटेशन में, ठीक है, प्रीफ्रंटल कॉर्टेक्स के बारे में बताया है कैसे मेडिटेशन को जब आप करते हैं, ठीक है, तो कैसे बहुत कम टाइम के अंदर ज़्यादा एनर्जी ले पाते हैं, बहुत कम खाना खाते हैं और कैसे आप उसको कर सकते हैं, ठीक है, थर्ड आई मेडिटेशन, ये सारी कुछ यहाँ पे चीज़ें हैं, ठीक है, ट्रिगर्स हैं, थेरेपीज हैं, सब कुछ यहाँ पे है। जो लोग लाखों रुपए खर्च करते हैं, जैसा कि मैंने बताया बाहर जाते हैं, वो हम इंडिया में पहली बार लाए हैं मात्र 299 में। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you so much.